नमस्ते वितियार्थी मित्रो, स्री नव्यूक स्कुलनी वीडियो सीरीस लेक्चर मा आप सवनुँँ फरिथी स्वागत छे वितियार्थी मित्रो, आपणा बीजा लेक्चर मा आजे आपने आगड़ आपणा विशैने जोवानों छे मन्यासा चे के तमें बधा ये पेलो जे आपड़ो लेक्चर हतो येमा में अनुक्रमणी का अने आपड़ा विशाई नीजे समझुती आपी ने ए जोईली थो हसे तो हवे आज आपड़े शरुवात करिये आपड़ा प्रस्न नंबर एक थी हवे आपड़ा विशाई वानीचिय व्यवस्था आने संचालन मा प्रस्न नंबर एक थे तंदो एटले सु तंदानी लाक्षन इकताओ जणाओ विद्याती मित्रो गया लेक्चर में में तमने धंदा विश्थे थोड़ुक समझेए उदू आज फरिद ही आपड़े आपड़े याँ जोईली तंदो एटले सु तंदानी लाक्षन इकताओ जणाओ तो सव प्रथम तो आपड़े तंदानो अर्थ जोईली तंदो ए थाई छे सतत कारियरत रेवू अथवा प्रवरुत्ती में रेवू विद्याती मित्रो हवे आपड़े याँ जोईली तंदो ए एक आर्थिक प्रवरुत्ती नो जेक भार छे आर्थिक प्रवरुती नो तमने में अगाउना लेक्चर मां समझेए उदू के नाणाकिय मेड़वानी अपेक्षा थी जे प्रवरुती करवामा आवे छे तेने आर्थिक प्रवरुती के वाई तो विद्याती मित्रो आ धंदो छे ए पण आर्थिक प्रवरुती नो जेक भार छे हवे तमें जोजो के कोईपन धंदो छे कोईपन वेपारे चे कोईपन कम्पनी छे येनी स्थापना सेना माटे करवा मावी होई, नफो मेडवा माटे, तो आपनो आ धन्तो छे एपन आर्थिक प्रवरूती नो जे भाग छे, हवे आपने एनू थोडुक बेजिक चोई है, के धन्तो छे, धन्तो एटले आपने अंग्रेजी सब्द, तमे बिजनेस सांभडी हो बिजनेस नो टूकू रूप छे बीजी, बीजी एटले सतत कारियर अत्रेओ, सतत प्रवरूती मैरेओ, हवे धन्तामा पणे उच्छे, के तमे सतत कारियर अत्रेओ, सतत प्रवरूती मैरेओ, तो तमारा धन्तानी प्रवगती थाई छे, तो आपने या धन्तान वर्दी तो विद्यार्थी मित्रो तंदो सु छे, आर्थिक प्रवरुती नो एक भाग छे, अन्ने धंदो एटले बीजी, बीजी एटले सतत प्रवरुती में रेऊ, सतत कारियर रत रेऊ, हवे अलग-अलग प्रोफेसरों छे, एने तंदानी अलग-अलग व्याख्या हुआ आपेली एमाना एक प्रोफेसर चे प्रोफेसर डिकसी तो प्रोफेसर डिकसी ना मते धंतो एटले शू नफाना उद्धेश्थी करवामा आवती पोई पन प्रकार नी आर्थिक प्रवरुती एटले धन्दो जो प्रोफेसर डिकसी पनेम किये चे के नफाना उद्धेश्थी जे पन आर्थिक प्रवरुती करवामा आवे चे ये ने केवाई चे तंतो बरोबर छे, हवे धन्दोचे एह हम्मेशा नफाना उद्देश थीज करवामा आवे छे, परंतु यारेक एमा खोटपन जही सके छे हवे आपने टूकमा नफाना उद्देश थी आचरवामा आवती प्रवरूती एतले धन्दो, तो तमने समझेही गिवसे धन्दो एतले सु, कोई पण प्रवरूती करो, कोई पण धन्दो स्थापो, एनो मुख्या उद्देश होवो जोई, मुख्या उद्देश एज होवो जोई, कि आपने नफो मेडवानो छे यारे खोटपन जाई पन, मालिक छे, संस्थापक छे, एनो मुख्या उद्देश ए होई छे, कि एने स्थापेला धन्दा मा थी एने नफो मडवो जोई, हवे अही धन्दाना केटलाक लक्षन आपेला छे, तो आपने एनी सम्झूती मेडव सु, पेलू छे नफानो हेतु पेलू लक्षन छे नफानो हेतु, हवे तन्दानो मुख्या उद्देश आर्थिक प्रवरूती द्वारा नफो मेडवानो जोई मित्रों, फरीथी पाच्वाईव आर्थिक प्रवरूती, कि नफानो हेतु तन्दानो मुख्या उद्देश सुचे, आर्थिक प्रवरूती अने नफो मेडवो तो आर्थिक प्रवरूती एटले सू नाणा किया वड़तर मेडवानी अपेक्षा थी जे प्रवरूती करवाम आवे चे एने के वासे आर्थिक प्रवरूती आ समझाईगी वसे तमने तो धन्दो पणे मा जोड़ा हेलो चे के धन्दानो मुख्या पने प्रॉर्वरूती आपने आपेला चे जोगउ मैडवो तन्दानो मुख्या उद्दjemच नफो मैडवो ऊटला माटे नफाने धन्धानी सुकेवा मावी चे जीवा दोरी बरोबर चे कोईपण मालिक छे ए पोताने धन्धानी शरुवात करे धन्धानी स्थापना करे तो एनो पेलो उद्देश ए हसे के ते नफो मिड़वे एकला माटे आहिया केवा मावी उचे के नफो ए धन्धानी जीवा द बरोबर चे बिजो पुएंट चे के वस्तुनी पड़तर इमत करता वस्तु उचा भावे वेच्वामा आवे तो नफो थाई हवे आव तमने बधाहिने खबर जाशे कोईपण दंधादारी व्यक्ती चे कोईपण उत्पादन करतो व्यक्ती चे वस्तुनू उत्पादन करती खंपनी चे कोईपण धन्दो चे મુખ્ય અંધેસ નફાનો છે એતમે ખબર છે હવે નફો ક્યારે મળે ज्यारे ए वस्तु तयार ठाये, वस्तु तयार जेटली किम्मत मा थाईचे, इ किम्मत करता थोड़ा उचा भाव मा ए वस्तु वेचे, त्यारे सु थाईचे, नफो. तो आपड़े या बिजा पोइट मा एमडचे कि वस्तूनी पढ़तर किमत करता उचा भावे जे वस्तुनी पड़तर कीमत चे एना करता उचा भावे वस्तु वेच्वामा आवे तो सुथाई नफो गणाई क्लियर बदाईने पेलो पोईंट तो नफो ए दंधानी जीवा दोरी चे वस्तु नी पड़तार कीमत करता उचा भावे वस्तु वेचवामा आवे तो सु थाई नफो थे यो गण बरोबर छे हवे 30 पुएंट जो जो लामबा समाई सुधी नफो मड़तो बंद थाई तो धंदो बंद करवो पड़े एवी शक्यतारे आ वस्तु नी पड़तार कीमत चे एटली पड़ कीमत मड़ती न होई तो वेपारी ने सुधाई नुक्सान जाई तो आउँ वारमवार जो नुक्सान थाई तो वेपारी ये पोतानो धंदो शु करवो पड़े शे बंद करी देवो पड़े चे करन के जो नफोज ना थाई तो वेपारी ने पोताना घर माधी पईशा नाखवा पड़े चे औने आ एने परवड़े नहीं एथी के टलिक वार नफोज न थावाना काणे तंदो बंद पण करवो पड़े चे अवे पचीनो आपने पोईट जोई है तंदामा नफानू पुन रोकाण करी मुडी वधारी शकाई छे जोवो विद्याती मित्रों के धन्दो जे एमा तमने सततने सतत नफो थतो होई तंदामा सतत नफो थतो होई तो ए नफानू तमे विजी अन्य जग्ये पुन रोकाण फुरी थी रोकाण करी अने पोतानी मुडी मा वधारो करी शको छो हवे तमारे कोई पन धन्दो तमे स्थापियो छे ए धन्दामा तमने सतत नफो थाई चे सतत प्रगती थाई चे तमारू संचालन छे ए खुबज बेश्ट चे तेथी तमने नफो थाई चे तो आ नफानू तमे पुन रोकाण करी अने तमारी जे मुडी छे एमा वधारो ग एकलो ख्याल तो आविद गियो असे के नफो छे ए धंदानु चालक बढ़ धंदाने जलावनार छे ए कुन छे नफो अने एनी पारा सीसी छे जो धंदामा नफो न थाई तो धंदो आगड जाली शके नई खोटना काणे धंदो आगड वधारी शकातो नथी एटला माटे केवा माईगुज के नफो ए धंदानु चालक बढ़ अने पारा सीसी छे बरबर छे विद्याती मित्रो फरिती सोल्ट माँ अपने एकवारा पॉइंट जोई ले के धंदाना लक्षान माँ धंदानो हेतु हेत वस्तुनी पढ़ तर किमत करता उचा भावे वस्तुनु वेचान करवामा आवे तो सु थाई नफो थाई छे हवे लाम्बो समय सुधी नफो न मढ़े तो धंदो सु कर बंद थावानी शक्यता रहे छे नफानु पुनहरो काण करी अने बोडी माँ वधारो करी शकाई छे आम धंदो ये नफो ये धंदानु सुछे चालक बड अने पारासिसी जे बरोबर छे विदियार्थि मित्रो तो आ हता धंदाना लक्षण मानु एक नफानो हेतु हवे विदियार्थि मित्रो आपने बिजु लक्षण जोईए वस्तु अने सेवानो विनी माई वस्तु अने सेवा चे एनो विनी माई विनी माई एकले के आपले करवी एक बिजाने वस्तु अने सेवानी सु करवानी चे आपले करवानी चे तो धंदामा कही रिते वस्तु अने सेवानों वीनिमय थाई। एक एक्जाम्पल लई है कि कोई पण खेतर मां कपास उईगो छे तो इक पास छे एनू सूत्यू उत्पादन बरोबर छे इक पास छे इकाचो माल छे बजार मां आवसे अटले एनू सूत से वेचाण अने खरीदी तो आज रीते तंधा मां पण सूचे वस्तु के सेवानों अने वेचाण द्वारा वीनीमई थाई छे वीनीमई एटले आपले जो हुँ वस्तु छे ए मारी पासे खरीदीने राखिस तो मारे एनू वेचाण पन करू उजो से अने वेचेली वस्तु छे एक खरीदनार पासे खरीदवानी रेशे एले आ थयो वस्तु के सेवानों वी फोटिक वस्तु तो शमझाडों, क्ये वस्तु ओ एटले भोतिक, केवी भोतिक वस्तु पेन चे, कपड़ा चे, इलेक्ट्रोनिक वस्तु छे, खुड़सी छे, कोई पन वस्तु के तमें जोई सकों, तो आबधी भोतिक वस्तुओं छे एनो धन्धा मासू थाई छे, बिनी माई थाई चे। बरोबर छे तो सेवावो एट ले केजिनके वीजडी नी सेवा, वाहनवेवहार नी सेवा, बैंकिंग नी सेवा, हवे तमे合, कि धन्दा माटे आ बती वस्थू ओपन खूब जरूरी छे, के विरी ते जरूरी छे कि कोईपन धन्धो चालतो होई, तो यह विजडीना दरेक साथनो हसे, अवे ए धन्धानों व्योवार चे नानाकिय व्योवार ए बेंक द्वारा थातो होई तो ए बेंकिंग नी पने एक सेवा ओछे वाहन विववार द्वारा बाल नी अवर जवर थाती होई तो लिवाहन विववार नी सेवा छे एक प्रकार नी तो आजे वस्तुओ अबहुतिक येटले अपने हेने जोई सकता नथी अरी ते वस्तु अने सेवा उननों विनी मै mirrors थाई चे कि द्या है थी मित्रों तंधाणार लक्षन में अप्णे जो ईत्या नफा नहीं हां वस्तु अने सेवा नना विनी मै तंधानों मुख्य मैं तंधानों चे आ कमारे एक वस्तु सम्झीलेवानी दंधा द्वारा वस्तु औने सेवा नो विनिमाई थाई जे वस्तु ओ एटले भोतिक औने अभोतिक वस्तु ओ भोतिक एटले जोई सकाई अभोतिक एटले जे सेवा ओ छे ए हवे आपणे जो ये त्रीजु लक्षन जोखम औने अनिस्चितता है धर्तिकंप, अतिव्रुष्टी, पूर, दुसकाड वगेरे जेवा कुद्रती जोखमों धर्तिकंप छे, पूर आयो, दुसकाड थियो छे, आ बदी कुद्रती घटनाओ छे आ कुद्रती घटनाओने कारणे पन धन्धामा जोखमनु प्रमार रहे छे तमे अतियारे हालनी परिश्थिती जोईलियों ने विदियार थियो, के आपणे जे आ कुद्रती जोखमों छे तो इकुद्रती जोखमना कारणे पन धन्धामा सुथाई छे, नुक्सान जाई छे, अने एपन एक प्रकारनु जोखमों छे बरोबर छे, बिजु छे, आग, अकस्मात, हडताल, लुटफाट आब दा मानव सर्जित जोखमों छे, के आग लागी छे, कोई फेक्टरी छे, कोई धन्तों छे, एमां हडताल थाई छे लुटफाट थीँ छे, चोरी थाई छे, तो आब दा मानव द्वारा जे जोखमों निर्मा हुआ मा आवे छे मानव द्वारा निर्मित्थाईला छे, एवा जोखमों छे, तो आवा जोखमों मा धन्तानी अनिस्चित्ता, नफानी अनिस्चित्ता रहे छे, बरोबर छे तो आपने बेद प्रकारना जोखमों कुद्रती आने मानव सर्चित कुद्रती जोखमों एटले तरतिकंप, अतिवरुष्टी, पूर, दुसकार आ बधी बाबतों छे एकुद्रती जोखमों छे एना कार्णे पन धन्दामा नफानु प्रमाण निश्चीत रेतु नथी मानव सर्चित जोखमों हडताल छे लूटफार्ट छे आ बधा छे मानव सर्चित जोखमों ग्राहकों नी पसंगी रूची मा फेरफार थवाना कार्णे पन धन्दामा जे छे ए अनिस्चीत ताने जोखम रहे छे तमने उन एक्जम्पल आप हो के कोई भेपारी ये जे वस्तुन उत्पादन थियुँचे दाखला तरीके कपड़ान उत्पादन थियुचे तो याँ थी एक हारे बहु बदा कपड़ानों स्टोप छे पोतानी दुकान मा राखी लिधो छे होवे अतियारनी जे ग्राह को छे एनी र फेशन चे ए बदलाई गई छे तो इ बदलाती फेशन ना काण एनो जे चुनो पढ़ेलों माल छे ए वेचान थसे नी बरोबर छे तो आमापन ग्राह को छे इपोतानी पसंद गी मुझाबज मालनी खरीदी करेछे पोतानी अतिया जे धन्धादारी व्यक्ती चे मालिक चे ने सुधाई चे जोखम रहे चे माल नव वेचावानू जोखम बरोबर चे पचे आवा जोखम उमा नफाने बदले नुक्षान थाई चे केवा जोखमो मा ज्यारे ग्राहकोनी जे पसंदगी चे रूची चे इबदलाती वोई एना कार्णे स्टोक चे नव नव लावो पड़े चे पची कोई पण प्रकार नो धन्तो होई एमा ग्राहकोनी पसंदगी मुझब चालवान होई चे तो आवा समये सुधाई नफा करता नुक्षान मा वदारो थाई चे अत्वा नफामा वदगट पन थाई चे नफामा वदगट थाया करे नफामा वदगट थाई एनु कारण सु के जे बदलाती परिस्तिती चे एज रिते धन्दादारी व्यक्तिये चालवा पड़े चे बरोबर चे त्रीजु लक्षन कई व आपरू जोखम अने अनिस्चित्ता जोखमों आलग अलग प्रकार होई छे एना कारने धन्दामा नफानी अनिस्चित्ता रहे छे पचिनो आपरू लक्षन छे तुष्टी गुर्णनू सर्जन तुष्टी गुर्णेटले सूपेला तो ए समझीलियो धन्दा द्वारा तुष्टी गुर्णनू सर्जन थाई चे पड कई रिते चीजवस्तुओ के सेवा ओ द्वारा वप्रास कारने जे संतोस थाई एने तुष्टी गुर्ण के वरे फरीती समझाव़ Kerryщ चीज वस्तु हो के सेवाद्वारा वप्रास कार वप्रास कारेटले आपणे बधा तमें अने मुँँ कि आपणे जे चीज वस्तुनों वप्रास करिये चे एना ति आपणने संतोस ठाई चे तो एने के वासे तुष्टि गुण तो तंधामा पन तुष्टी गूर्णू तो सर्जन थावू जोई है कई रिते के तमने कोई वस्तु तमे लाविया छो बजार मा थी तो ए वस्तु थी तमने संतोस होई तोज तमे ए वस्तु विजिवार खरीदवा जाशो तो इह आपने वप्राशकार छे आपने ग्राहक छ आपना तुष्टी गूर्णू सर्जन पन थावू जोई है तंधा द्वरा निर्मित जरूर्या ती मानव जीवन आरामदायक बने तुष्टी गूर्ण छे अवे अमणा अगर किदू आपने जे वस्तु खरीदी छे एना ती आपने जीवन आरामदायक बने आपने संतोस छे तो एने के वासे तुष्टी गूर्णू सर्जन बरोबर चे तुष्टी गूर्णू सर्जन एटले टूक मा आपने जे कोई वस्तु धंधादारी ओ पासे थी दुकांदार ओ पासे थी खरीदिये छे ए वस्तु खरीदियानो संतोस आपड़ने होई एने के वासे तुस्ति गुण नुशर्जन एक स्थरे थी बीजे स्थरे सेहलाई थी वस्त्यु ओ जैई सके अथवा मोपली सकाये तो एने स्थर नो तुस्ति गुण के वाई हवे तमें जोओ आपने अमरा बाद करता था के आपने जरुर यातो संतोश आए आराम दायक थाई तो इमानव पड़ अहीं तो स्थाड नी वाद थाई चे, कि एक जग्या एथी बिजी जग्या माल चे, सेहला एथी पोची जाई, सेफली पोची जाई, सलामत रहे, तो ए पड़ एक स्थाड नो तुष्टी गून चे, बरोबर चे, तो तमें आटला लक्सन फरीथी एक वार खालेई ना फानो हेतु, वस्तु अने स्थिवानो विनी माई प्रिजू छे, जोखम अने अनिस्चित्ता, तुष्टी गूर्णू सर्जन